आप अपने Gmail account को permanently delete करने चाते हो तो ये वीडियो के काफी कामाने वाला आज मैं आपको permanently delete करना देखाऊंगा आपका Gmail account अगर आप सर्फ mobile से delete करने चाते हो तो इसका वीडियो की link आपको description में मिल जाएगी और permanently delete करने के लिए ये वीडियो आप देख लीजी पूरा तो सबसे पहले में Google में search करूंगा तो Google में search करेंगे my account Google तो हम simply इसको search करेंगे search करने के बाद आपको ये दूसरी second link मिल रही है जिसमें है sign in Google account तो simply हमें इसको click करके open कर लेना है तो ये link अभी open हो चुक है link के open होने के बाद आपको ये उपर एक photo दिख रही है इस पर हम simply tap करेंगे photo पर आपको सामने सारी Gmail email ID open हो जाएगी जिसको आप delete करने का तो simply आप उसको click कर लो यानि की select कर लो तो इसको मैंने select कर लिया क्योंकि मैं इसको delete करने के बाद आपको ऊपर ये slide वाला option दिख रहा है यहाँ पर आपको ये वाला option दबाना है जिसमें लिखाव है data and personalization तो यही होगा delete your account तो यहाँ पर हम देखते है option delete a service or your account तो simply हम इसको click कर लेंगे तो यह मैंने click किया इसको click करने के बाद आपके सामने और भी option आजाएंगे तो आपको सबसे उपर आपको मिलेगा delete a Google service इसमें आपको Google की जो service है वो इसमें so कर दी जाएगी आप उसमें से कोई भी delete कर सकत तो इसके second option है delete your Google account तो हम simply इसको click करेंगे तो इसको click करने के बाद आपको simply यहाँ पर अपना password लगा लगाने के बाद आपको next पर click कर देना है तो यह मैंने next पर click के दिया उसके बाद देखते क्या नहीं वाला है तो next पर click करने बाद यह आपको जो नीचे arrow दिख रहा है इस पर आपको simply टेप कर देना है तो इन दोनों पर मैं अभी टेप कर देता हूं उसके बाद मैं delete account इस पर हम click कर लेंगे तो यह आपका account यहाँ से delete हो चुका है अभी आप यहाँ से दूसरा account से sign in कर सकता हो easily अभी चोटा से लाइक कर दो ताकि मैं आपके लिए अच्छा चे वीडियो बनाता हूं और मुझे फॉर्सलाय मिलता रहा है आपके लाइक से थेंक्यू